इन दौर में नगरिय निकाय चिनाव से पहले बीजेपी की मुश्किले बढ़ गई हैं। चिनाव होने में कुछ ही महीनों का समय बचा है और शहर के एक मात्र मुस्लिम बीजेपी पारशद ने भी पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। नागरिक्ता संशुदन कानौन और नप्यार की विरोध में मुस्लिम बीजेपी पारशद ने पार्टी से इस्तीफा दिया है। जिसके बाद अब इन दौर में बीजेपी का एक भी मुस्लिम पारशद नहीं बचा है। एक कोड़ जहां बीजेपी नगरिये निकाय चनावों की तैयारियों में जूट गई हैं तो वहीं दूसरी और देश भर में CAA और NPR को लेकर चल रहे विरोध से भी बीजेपी का सामना हो रहा है। इन दौर में बीजेपी के एक मात्र मुस्लिम पारशद उस्मान पटेल ने पार्टी की प्राथमिक सदिस्यता से भी इस्तिवा दे दिया है। उस्मान पटेल बीजेपी के ऐसे पार्शद थे जो सभी वुतों पर जीत दर्च कर नगर निगम तक पहुँचे थे और कॉंग्रेस के गड़ में सेंद लगा कर बीजेपी को चुनाओं में जीत दर्च करवाते थे। आने की संभावना है। उद्दा हुआ चुकि वो भी मोट से हुआ किसी तरह से किसी समाज ने कोई अपत्ती नहीं ली के ठीक है कोई बात नीव सरकार जो कर रही वो अच्छा कर रही है। लेकिन आज जो ये काला कानून लागू किया जा रहा है इससे सिर्फ मुस्लिम ही नहीं। मुस्लिम सीख इसाई बहुत पार्थी इंदुस्तान के सभी जितने भी निवासी हैं जिस तरह से नोट बंदी हुई थी नोट बंदी में आपने देखा होगा लाइनों में लग लग के लोग कई लोगों की जाने चली गई कई लोग परेशान हुए कि आज तक वो समल नही है हमें डाकुमेंट दिखाए आज जनता जो परसों हमने कौन सा कपड़ा पेना यह मालूम नहीं कि हमने कौन सा काना काया यह याद नहीं रहता आज यह इस देश में करोणों लोग एसे घुमन तू है इस देश में पच्पंसों से पांचार पांसों से अधिक दंगे कि जो सिय और अन्य जो नागरिक्ता को लेकर अंदुलन चल रहे हैं उससे निश्चित तोर पर आज एक समाज को समाज के सभी लोग बुरी तरह सा आते हैं यह जो आप इस्तिफ़ी की बात कर रहें निश्चित तोर पर बीजेपी में स्तिफ़ों के दोर लगातार रहेंगे वो सिव एक सवाल मुस्लिम समाज कर नहीं है अन्य समाज के अन्य जो लोग हैं पिछड़े वर्क के जो दरित कुचिते वो लोग हैं उन लोगों को भी इन सारे नियमों से इतनी जादा परेशानी आगे भविश्य का आना है कि वो निश्चित तोर पर इसका विरोत करेंग हैं शहता हैं तो सब्balance की जो लोग जिसमें मुस्लिम समाज के लोग रूंऔर अपनी इच्छ रूख थे हिएं उन को आज किस तरीके से कानून के दाइरे में बानना और उनको कानून के दाइरे से बाहर करना ये किसी भी तरह से भारत के हित्मे नहीं है वो भारत की राजनिती और जो भारत महात्मा गांदी के सिद्धानतों पर बना है महात्मा गांदी के सिद्धानतों पर चला है वो ये कभी भी स्विकार न रहा है कि उनके लोग पे उनको छोड़कर जाने लगी